शिम्ला के सांजोली मस्जिद विवाद पर राजीव शुकला तलाब केसी वेडू गोपाल ने राजीव शुकला से मांगी जानकारी हिमाचल के कॉंग्रिस प्रभारी हैं राजीव शुकला राजी शुक्ला ने बताया मामला शान्त हो चुका है अदालत के फैसले का इंतजार करें कुमार विक्रांत अमारे साथ फोन लाइन पर इस वक्त जुड़े कुमार क्या अपडेट है कॉंगरेस आला कमान ने शिम्ला के मामले को कमेटा से लेते हुए वहां के प्रभारी राजी शुक्ला को बुलाया था इसके बात केशले निगोपाल को राजी शुक्ला ने बताया कि अब मामला शान्ती की हो रहे है सभी को बयान बाजी करने से मना कर दिया गया है और सभी को ये कहा गया है कि अदालत में मामला है, अदालत जो फैसला करेगी वो सभी को मानने होगा, इसलिए कोई बयानबाजी ना करे और अदालत के फैसले का इंजार करे और कॉंगर्स पार्टी के और से ये भी कहा गया है कि अदालत का जब मामला अदालत में जाच चुका है तो ऐसे में कोई भी नेता बयानबाजी बिल्कुल भी ना करे और अदालत का फैसला जो आएगा, उसको सभी मानेंगे, ऐसा बयान सभी दें, जिसके बाद राई शुक् को कि अब मामला शांसी की तरफ आगे बढ़ जाएगा, शुक्रिया आपका इस जानकारी के लिए,